अस्सलाम वालेकुम। नाइन्थ क्लास कैसे हैं बच्चों? ठीक ठाक हैं? केमिस्ट्री का जो आज का हमारा टॉपिक है वो है Metallic Bond। Metallic Bond से पहले बेटा मैं आप लोगों को आयोनिक बॉन्ड और कोवलेंट बॉन्ड और उसके बाद मैंने आप लोगों को कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड जो है वो बड़े अच्छे तरीके से समझाया था और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को उसकी समझ भी आई होगी, क्योंकि कमेंट्स में किसी ने सवाल नहीं पूछा, इसका मतलब है कि आप लोगों को बड़ा अच्छा समझ आ रहा है। लेकिन अगर अच्छा समझ आता है तो फिर जवाब तो दिया करना बेटा कि समझ आ रही है, अच्छा काम कर रहे हैं सर, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो। तो Metallic Bond जो है ना, ये नाम ही बता रहा है कि ये मेटल के एटमों के दरमियान बॉन्ड पाया जाता है। डेफिनेशन इसकी देख ले बेटा, a bond formed between metal atoms due to mobile और फ्री इलेक्ट्रॉन्स। ऐसा बॉन्ड जो मेटल के एटमों के दरमियान मोबाइल या आज़ाद इलेक्ट्रॉन्स की वजह से बनता है, उस बॉन्ड को हम लोग कहते हैं Metallic Bond। नहीं समझ आई, अभी आएगी भी नहीं, जो कि मैंने अभी समझाया नहीं है आप लोगों को, तो ये लेक्चर के एंड में समझ आएगी कि क्या पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। अब सबसे पहले बेटा हमारा ये ख्याल था जो साइंटिस्ट थे कि जो मेटल्स होती हैं, अब मेटल का तो पता है कि कोई नहीं, मेटल आयरन है, लोहा, तांबा है, सोना, चांदी, गोल्ड है, ठीक है, गोल्ड अभी बोला मैंने, एल्यूमिनियम, जिंक, ठीक है, ऐसी ये मेटल्स होती हैं, इनके एटमों के अंदर हम समझते थे कि शायद आयोनिक बॉन्ड होता है या कोवलेंट बॉन्ड होगा, चूँकि अभी तक हमने मेन वो बॉन्ड दो ही पढ़े हैं। जो कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड है वो भी तो उसी की कोवलेंट की टाइप है। तो हमारे जहन में था कि मेटल के जो एटम्स होते हैं इनके दरमियान या आयोनिक बॉन्ड होता है और या कोवलेंट बॉन्ड होता है। लेकिन जब हम लोगों ने मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ को देखा तो मेटल्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो ना आयोनिक कंपाउंड से मिलती हैं और ना ही कोवलेंट कंपाउंड से मिलती हैं। इसका मतलब यह है कि फिर मेटल्स में ना आयोनिक बॉन्ड है और ना ही कोवलेंट बॉन्ड है। मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? इनके जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होते हैं वो हाई होते हैं, high melting and boiling points. Melting और बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं? ज़्यादा होते हैं मेटल्स के। Good conductors of heat and electricity, ये करंट और हरारत की अच्छी कंडक्टर होती है, यानी इनमें से करंट भी अच्छा पास होता है मेटल्स में से और हीट जो होती है हरारत वो भी अच्छी गुजर जाती है। और हार्ड एंड हैवी, सख्त और भारी होती हैं। मेटल्स की हम तारें बना सकते हैं, मेटल्स की हम लोग शीटें बना सकते हैं। ये ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो ना ही आयोनिक कंपाउंड्स की हैं और ना ही कोवलेंट कंपाउंड्स की हैं।
जब मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट थी तो हमें ये ख्याल आया हमारे जहन के अंदर कि मेटल के एटमों के अंदर ना आयोनिक बॉन्ड होता है ना कोवलेंट बॉन्ड होता है, बल्कि एक डिफरेंट किस्म का बॉन्ड होता है। और वो बॉन्ड कौन सा होता है, उस बॉन्ड को हम Metallic Bond कहते हैं। Metallic Bond कैसे बनता है, आज इंशाल्लाह आपको मैं उसकी वजाहत करूंगा कि Metallic Bond क्या होता है। तो चलिए मेरे साथ आप लोग, आपको मैं ये एक पीस दिखा रहा हूँ, लोहे का समझ लें, सोने की शीट समझ लें, चांदी की शीट समझ लें, तांबे की शीट समझ लें, ये उसके एटम्स हैं। यह किसी भी मेटल की एक शीट है, ठीक है बेटा। और आप लोगों को मैं ये बता दूं कि जो मेटल्स होती हैं उनके एटॉमिक साइज बड़े होते हैं। क्या होते हैं? मेटल के एटमों के साइजेस क्या होते हैं? बड़े होते हैं। और जितना किसी एटम का साइज बड़ा होगा उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी उतनी ही कम होगी। क्या कहा? किसी एटम का साइज जितना बड़ा होगा उतनी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगी और उतना ही इजीली उसका इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। अब मैंने आपको क्या बोला कि जो मेटल्स होती हैं उनके एटमों के जो साइज होते हैं वो बड़े होते हैं। साइज बढ़ाने की वजह से आउटर इलेक्ट्रॉन्स पर न्यूक्लियस की अट्रैक्शन कम होती है। जब आउटर इलेक्ट्रॉन्स पर न्यूक्लियस की अट्रैक्शन कम होती है तो इनके जो एटम होते हैं वो अपने आउटर शेल के इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं। क्या कर देते हैं? लूज। क्योंकि थोड़ी सी एनर्जी मिलने पे साइज बड़ा है, थोड़ी सी एनर्जी मिलेगी, इलेक्ट्रॉन जो है वो आखिरी शेल के क्या कर देते हैं? आज़ाद कर देते हैं। फिर ये इलेक्ट्रॉन ना इसके साथ रहता पक्का पक्का, इसको ये खींचता है, फिर इसको वो खींचता है, कभी इसके पास, कभी इससे उसके पास, इससे कभी उसके पास, ये अंदर आवारागर्दी करते हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? आवारागर्दी करते हैं। अंदर रन, ऐसे इलेक्ट्रॉन्स को बोलते हैं मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स। क्या बोलते हैं? मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स या फ्री इलेक्ट्रॉन्स। ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स इस मेटल के एटमों के दरमियान जो खाली जगह होती है, जो स्पेस होती है, यहाँ पर ये आज़ादाना घूमते हैं। इनको हम बोलते हैं मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स या फ्री इलेक्ट्रॉन्स।
और इन नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये जो पॉजिटिव चार्ज वाले आयन हैं ये कैसे बन गए? जब उन्होंने इलेक्ट्रॉन लूज किया तो चार्ज आ गया पॉजिटिव, अब ये बन गए पॉजिटिव आयन। और इन पॉजिटिव आयंस के अंदर ये जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स हैं, अंदर जो खाली जगह होती हैं वहाँ पर ये घूमते हैं, और इन मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये जो मेटल के एटम्स हैं ये आपस में जुड़े हुए हैं। तो मैंने दोबारा फिर डेफिनेशन पे आता हूँ। A bond form between metal atoms, ऐसा बॉन्ड जो मेटल के एटमों के दरमियान बनता है, किसकी वजह से? Due to mobile, due to mobile, due to mobile. और मोबाइल फ़ोन को मोबाइल क्यों कहते हैं? क्योंकि वो जहां मर्जी जा सकता है। इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये कभी ये आ, इस वक्त यहाँ है, अगले लम्हे उस मोहल्ले में, अगले मरहले उस मोहल्ले में, उस मरहले इस मोहल्ले में, ये इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये अंदर घूमते फिरते घूमते फिरते अंदर घूमते फिरते रहते हैं। और इन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये जो मेटल के एटम हैं ये आपस में जुड़े होते हैं। इस बॉन्ड को हम बोलते हैं Metallic Bond. समझ आ गई है? समझ आ गई है सबको? समझ आएगी तो कमेंट्स लाजमी दीजिएगा, समझ आ जाए तो कमेंट्स लाजमी दें। अरसलान एक शागिर्द है मेरा लाहौर से, आज उसने कमेंट किया सुबह वीडियो पे कि सर जी आप वीडियो में भी स्टूडेंट्स के साथ हंसी मजाक करते हैं। तो बेटा ये केमिस्ट्री बोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें जब तक आप लोगों को थोड़ा सा बीच में मज़ा नहीं होगा, इंजॉय नहीं करवाऊंगा, आप लोग तो सुनेंगे ही नहीं इसको। तो इसलिए थोड़ा सा मेरी मजबूरी है, अभी तो मैं वीडियो में बड़ा कंट्रोल करके पढ़ाता हूँ कि ईजीली, जो कि टाइम थोड़ा होता है, क्लास का सीन और होता है, वहाँ पे हम लोग इंजॉय भी करते हैं। आपको पता है मेरे सारे ओल्ड शागिर्दों को कि क्या तरीकाकार होता है क्लास का। तो वीडियो में जो कि टाइम कम है, अगर तो मुझे आप इजाज़त दे के घंटा पढ़ाऊँ तो फिर घंटा बोलूँगा बिल्कुल रिलैक्स होकर, ठीक है। आप लोग सब्र से फिर सुनेंगे मेरी वीडियो, तो इसलिए थोड़े टाइम में इसको मैनेज करना होता है। तो ये बेटा आज का हमारा टॉपिक था। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, आखिर में गुजारिश है कि Abdul Waheed Chemistry teacher channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही जो है वो बेल आइकन को प्रेस कर दें। वारस मुदके धारीवाल वाले की सुबह कॉल आई कि सर जी मुझे आपकी सिर्फ पहली वीडियो मिली है, बाकी नहीं मिली। मसला क्या था कि उसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ था, तो आज उसने सुबह कर दिया है, ठीक है। वो कह रहा है सर जी मैं टीचिंग करता हूँ तो मुझे आपके ये लेक्चर्स की बड़ी ज़रूरत है। तो इंशाल्लाह सारे दोस्तों से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।